हेलो दोस्तों, welcome back to my channel career employ. फिर से आ चुका हूँ न्यू कैंपस प्लेसमेंट की इन्फॉर्मेशन लेकर। कैंपस प्लेसमेंट किया जा रहा है मोबाइल कंपनी की तरफ से, सैमसंग डिस्प्ले कंपनी की तरफ से यहाँ पर कैंपस लगाया जा रहा है। तो जो भी स्टूडेंट मोबाइल कंपनी में जॉब करना चाहता है वो इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा, फुल इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ। और आप सभी को पता होगा कि इस कंपनी जो मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है उनमें मैंने भी वर्क किया है, तो फुल डिटेल देने वाला हूँ इस कैंपस के बारे में। तो यहाँ पर बताने वाला हूँ कि जो सैमसंग डिस्प्ले कंपनी है ये आपको नोएडा में मिलेगा, ग्रेटर नोएडा में मिलेगा, प्राइवेट लिमिटेड कैंपस प्लेसमेंट 2022। तो यहाँ पे इसका कैंपस प्लेसमेंट लगाया जा रहा है। पूरा डिटेल देने वाला हूँ, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। इसके बाद यहाँ पर बताया गया है Samsung display private limited campus placement 2022 fresher और अप्रेंटिसशिप, इन दोनों स्टूडेंट जो फ्रेशर स्टूडेंट हैं वो यहाँ पर जा सकते हैं। अप्रेंटिसशिप के लिए यहाँ पर ये भर्ती की जा रही है और आईटीआई पास स्टूडेंट लिए जाएंगे। दिसंबर 2022 में यहाँ पर ये भर्ती की जा रही है। कंपनी का नाम देख लेते हैं। कंपनी का नाम यहाँ पर है full Samsung display Noida private limited. ये कंपनी का पूरा नाम है। कंपनी के बारे में और भी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर दिया गया है, आप इसे पढ़ना चाहें तो पढ़ सकते हैं। कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट की बात करें तो यहाँ पर बताया गया है W W W dot Samsung display dot com. ये कंपनी का ऑफिशियल वेबसाइट है, आप कंपनी के ऑफिशियल वेबसाइट पे जा सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर बात करते हैं कि जो आपका पोजीशन रहेगा वो यहाँ पर अप्रेंटिसशिप का रहेगा। कंपनी आपको यहाँ पर एज ए अप्रेंटिसशिप हायर करेगी। जॉब लोकेशन की यहाँ पर बात करें तो नोएडा उत्तर प्रदेश में आपका यहाँ पर जॉब लोकेशन रहेगा। और सैलरी की यहाँ पे बात करें तो आठ घंटे की आपको दस हज़ार सैलरी मिलेगी, प्लस आपका अटेंडेंस अवार्ड होगा, नाइट शिफ्ट अलाउंस होगा और एक बार आपको सेटल होने के लिए रूम वगैरह लेने के लिए तीन हज़ार रुपये दिए जाएंगे। हालांकि आपको ये पहले मंथ में ही तीन हज़ार रुपये नहीं दिए जाएंगे, जब आप दो तीन महीने करेंगे तब आपके अकाउंट में ये तीन हज़ार रुपये एक सैलरी के साथ में आ जाएंगे। क्वालिफिकेशन की यहाँ पर बात करते हैं तो यहाँ पर आईटीआई मांगा गया है। आईटीआई में आपके पास यहाँ पर फिटर, इलेक्ट्रीशियन या फिर इलेक्ट्रिकल या कोपा ट्रेड से आपने आईटीआई कंप्लीट किया हो तभी आप यहाँ पर एलिजिबल होंगे। एज लिमिट की यहाँ पर बात करते हैं तो 18 से 22 ईयर तक यहाँ पर एज लिमिट मांगा गया है। जो भी स्टूडेंट 18 उम्र कंप्लीट कर चुका है और 22 से कम है तो वो यहाँ पर जा सकता है, वो यहाँ पर एलिजिबल है। अब कैंपस इंटरव्यू डिटेल की बात कर लेते हैं तो यहाँ पर बताया गया है 21 दिसंबर 2022 को यहाँ पर जाना है आपको।
और टाइम यहाँ पर दे रखा है साढ़े नौ बजे आपको जाना है गवर्नमेंट आईटीआई सीतापुर में। ठीक है, सीतापुर में आप सभी को जाना है। अड्डा जो नियर है बिस्वाना क्रॉसिंग के पास सीतापुर उत्तर प्रदेश में, वहाँ पर आपको जाना है सरकारी आईटीआई में। आपके पास और भी कोई डाउट रहता है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं। इंस्टाग्राम से नहीं जुड़े हैं तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके जुड़ जाइए। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, जिससे हमारी नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप सभी को मिल जाएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।